तो हम कर्क लगन वालों के लिए चंद्रमा की महादशा के बारे में चर्चा कर रहे थे। इस वीडियो में देखेंगे अगर आपका कर्क लगन हो और चंद्रमा आपके सातवें भाव में मकर राशि में अगर स्थित हो और तब अगर आपको चंद्रमा की महादशा आ जाए तो चंद्रमा की महादशा के दौरान आपको किस प्रकार के रिजल्ट मिल सकते हैं। चंद्रमा का मकर राशि में स्थित होना आपको थोड़ा सा जिद्दी बनाएगा और अपने काम पे ज़्यादा से ज़्यादा फोकस्ड बनाएगा। सातवें भाव में अब लगन के स्वामी स्थित हैं तो आपको ये काफ़ी ज़्यादा एफर्ट करवाएगा। और ये साइन क्योंकि मुख्य रूप से हमारे जो प्रोफेशन है उसके लिए जाना जाता है कालपुरुष के हिसाब से, ऐसे में आप कोई समाज सेवा या ऐसा कोई काम कर सकते हैं जिससे आप लोगों के साथ हमेशा जुड़े रहेंगे और आपका नेटवर्क भी बहुत बड़ा होगा। तो चंद्रमा आपके नेटवर्क को काफ़ी ज़्यादा विस्तार यहाँ दे सकते हैं। इसके साथ साथ आप खुद पर ज़्यादा ध्यान देने के बजाय दूसरों पर ज़्यादा ध्यान देंगे। भले ही तो आप किसी को कोई सर्विस दे रहे हैं, भले ही आप कोई बिजनेस कर रहे हैं, या आप लोगों की किसी भी प्रकार की सेवा कर रहे हैं, या किसी भी आप प्रशासनिक पद पर भी हो सकते हैं, या आप राजनीति में भी हो सकते हैं। लेकिन यहाँ सबसे बड़ा रोल जो है शनि का भी होगा, क्योंकि शनि चंद्रमा के डिस्पोजिटर हैं, इसलिए आपको शनि को भी अपने चार्ट में देखना पड़ेगा कि शनि आपके चार्ट में वास्तव में कैसी स्थिति में बैठे हुए हैं। बट यहाँ पे किसी भी अन्य ग्रह का प्रभाव अगर चंद्रमा पर है तो वो आपको अवश्य देखना चाहिए, क्योंकि चंद्रमा किसी भी दूसरे ग्रह से काफ़ी तेजी से प्रभावित होते हैं। तो ऐसा जो चंद्रमा होगा आपको बहुत ज़्यादा जिद्दी बनाएगा। साथ साथ में ऐसा जो चंद्रमा होगा थोड़ा सा आपको रिजर्व पर्सनैलिटी के रूप में दिखाता है कभी-कभी, अगर शनि का प्रभाव चंद्रमा पर है तब। ऐसा चंद्रमा अपनी महादशा के दौरान कहीं ना कहीं आपको दूसरों से बहुत ज़्यादा एक्सपेक्टेशंस दिलाएगा, जैसे कि अपने पार्टनर से या अपने किसी भी फैमिली मेम्बर से। तो आपको हमेशा किसी ना किसी के अंडर में रहते हुए काम करना पड़ सकता है या किसी ना किसी की हेल्प की हमेशा ही ज़रूरत पड़ती रहेगी बीच-बीच में। पर फिर भी आपके लिए चंद्रमा बहुत अच्छी स्थिति में अगर यहाँ पे हैं तो आपको पर्याप्त नेम फेम और पर्याप्त आपको सक्सेस देंगे अपने जीवन में। अब लेकिन आप में यहाँ जो एज का जो रोल है आपके दशा के हिसाब से वो भी बहुत बड़ा होगा, क्योंकि अगर छोटी आयु में ऐसी दशा आती है या एक बहुत लेट एज में अगर ऐसी दशा आती है तो दोनों के परिणामों में काफ़ी बड़ा अंतर आ जाएगा इस वजह से। तो अब आपको यहाँ पर यही देखना पड़ेगा कि चंद्रमा के साथ कोई भी अन्य ग्रह स्थित है या नहीं है। इसके साथ साथ चंद्रमा पर कोई ग्रह की अगर दृष्टि है तो वो भी आपको देखना है। कोई ग्रह अगर आपके लगन में स्थित है तो उसका प्रभाव भी डायरेक्टली चंद्रमा पर पड़ेगा, और क्योंकि चंद्रमा भी आपके लगन पर दृष्टि डालेंगे इसलिए ऐसा चंद्रमा आपको काफ़ी ज़्यादा इमोशनल कभी-कभी नहीं बनाता है, क्योंकि ये शनि के घर में, और शनि के घर में आपको ज़्यादा से ज़्यादा डिसिप्लिन में रहना पड़ेगा अगर चंद्रमा है तो, और ज़्यादा से ज़्यादा खुद पर डिपेंड रहना पड़ेगा, खुद ही ज़्यादा से ज़्यादा जिम्मेदारियां लेनी पड़ेंगी। खुद की जिम्मेदारी तो आपको लेनी पड़ेगी ही पड़ेगी, अपने माता-पिता की जिम्मेदारी या अपने परिवार की जिम्मेदारी भी आपको बहुत ज़्यादा लेनी पड़ सकती है। इस प्रकार का चंद्रमा आपको थोड़ा सा जो रिजर्व्ड पर्सनैलिटी के रूप में बनाता है, लेकिन फिर भी आप काफ़ी ज़्यादा खुले हुए रहेंगे लोगों के साथ कुछ मामलों में।
जैसे कि आप किसी को भी मना नहीं करेंगे किसी भी काम के लिए, इसलिए कभी-कभी आप ज़रूरत से ज़्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटी ले लेंगे अपनी फैमिली की भी और दूसरे लोगों की भी, इससे आपको काफ़ी ज़्यादा परेशानी होगी। लेकिन अगर यहाँ चंद्रमा अगर Rahu से प्रभावित है, Ketu से प्रभावित है या शनि से प्रभावित है, तो ये आपके लिए डिसीजन लेने के मामले में बहुत ज़्यादा आपको परेशान करेगा। किसी भी काम को करने के लिए आपको ज़्यादा से ज़्यादा इमोशनल होने के बजाय ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिकल होना ज़रूरी रहेगा। ऐसे में अगर इन तीन ग्रहों का संबंध चंद्रमा से है तो आपको काफ़ी ज़्यादा दिक्कत आ सकती है सोचने समझने में, दूसरों के साथ बिहेव करने में, दूसरों के साथ कन्वर्सेशन में आने में। इसके साथ साथ अपने इमोशंस को लेकर भी आपको काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स आ सकती हैं। अगर शनि का चंद्रमा के साथ संबंध है तो आपको डिसीजन लेने में बहुत ज़्यादा देरी होगी और उस देरी की वजह से आपके काफ़ी सारे काम अटक सकते हैं। दूसरी तरफ अगर Rahu का संबंध या Ketu का संबंध चंद्रमा से है तो आप बहुत ही डिफरेंट तरीके से प्रभावित होंगे चंद्रमा की महादशा के दौरान। मान लीजिए किसी का भी कोई भी जातक ऐसा है जिसका Ketu का संबंध अगर चंद्रमा से है तो इस केस में आपसे बहुत सारे गलत डिसीजन हो सकते हैं, आप बहुत ज़्यादा इमोशनल हो सकते हैं। इमोशनलिटी की वजह से आप काफ़ी सारे ऐसे फैसले लेंगे जो आपके मन से प्रभावित होंगे। और अगर Ketu का संबंध चंद्रमा से है तो आप काफ़ी ज़्यादा ब्लाइंडली फैसले ले लेंगे बिना सोचे समझे। इसी प्रकार से अगर Rahu का संबंध यहाँ चंद्रमा से बन रहा है तो Rahu आपको काफ़ी सारा ट्रेवल देगा और इवन आपको रिश्तों को लेके काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम्स दे देगा। कभी-कभी आप उन लोगों का साथ नहीं देते हुए नजर आएंगे जो वास्तव में आपका साथ देंगे सीरियसली, बल्कि आप उन लोगों की तरफ थोड़ा ज़्यादा झुकेंगे जो आपके साथ कोई ना कोई प्रकार से चीटिंग कर सकते हैं या जो लोग आपका गलत तरीके से फ़ायदा भी उठा सकते हैं। पर ये साइन जो मकर मकर जो राशि है, इस वजह से कहीं ना कहीं चंद्रमा आपके लिए थोड़े से अच्छे जरूर रहेंगे, हम ये बोल सकते हैं। बट आपको यहाँ पर दूसरे ग्रह का प्रभाव अवश्य देखना पड़ेगा। अब यहाँ भी बहुत बड़ा अंतर आ जाता है। देखिए, एक तो कोई ग्रह चंद्रमा के साथ युति करके स्थित है, उसका सबसे ज्यादा प्रभाव पड़ेगा चंद्रमा पर, और एक कोई ग्रह चंद्रमा पर सिर्फ दृष्टि डाल रहा है तो दृष्टि का जो प्रभाव है वो कम रहेगा, जबकि जो युति का प्रभाव है वो सबसे ज्यादा देखने को मिलेगा। इसलिए हो सकता है किसी प्लेनेट की चंद्रमा पर दृष्टि भी हो और साथ साथ में कोई प्लेनेट आपके सातवें भाव में बैठा हुआ भी हो, तो आपको उन दोनों के हिसाब से ही विचार करना पड़ेगा। अब आपका जो मन है वो उसी हिसाब से काम करेगा जो कोई प्लेनेट अगर चंद्रमा पर दृष्टि डाल रहा है और कोई प्लेनेट अगर चंद्रमा के साथ बैठा है, तो आपको उन ग्रहों से संबंधित जो कारकत्व है उसके बारे में भी विचार अवश्य कर लेना चाहिए। अब ऐसा चंद्रमा अगर Rahu का संबंध है या किसी भी अन्य ग्रह का संबंध है तो आपको काफ़ी ज़्यादा ट्रेवल दे सकता है। ट्रेवल देने के साथ साथ मुख्य रूप से आप ये जरूर एक्सपेक्ट करेंगे कि इस महादशा के दौरान अगर आप मैरिड नहीं है तो आपको किसी ना किसी का साथ चाहिए होगा, किसी ना किसी का सपोर्ट चाहिए होगा, या आपकी शादी भी हो जाएगी, लेकिन आप थोड़ा जिद से मैरिज कर सकते हैं कभी-कभी। और अपने पार्टनर के प्रति आप बहुत ज़्यादा डेडिकेटेड रहेंगे, अपने पार्टनर पर आप कभी-कभी बहुत ज़्यादा डिपेंड भी रहेंगे।
तो प्रॉब्लम आपको यही आएगी सबसे ज़्यादा कि आप दूसरों पर ज़्यादा डिपेंड होने की कोशिश करेंगे कभी-कभी। अब अगर आपके लगन में कोई भी सूर्य जैसा ग्रह, मंगल जैसा ग्रह या बृहस्पति जैसा ग्रह अगर स्थित नहीं है, या कोई भी ऐसा ग्रह जो आपको काफ़ी ज़्यादा बैलेंस में ला सकता है आपकी लाइफ को, तो आपको ज़्यादा से ज़्यादा फिर चंद्रमा के रिजल्ट्स पर ही डिपेंड करना पड़ेगा। अगर सूर्य जैसा ग्रह लगन में है, बृहस्पति जैसा ग्रह अगर लगन में है या बुध जैसा ग्रह अगर लगन में है, तो फिर भी आपको कुछ सहायता लगन में बैठे हुए ग्रह से मिल सकती है। इसके साथ साथ उस ग्रह का सपोर्ट चंद्रमा को भी मिलेगा। इसके साथ साथ अगर शुक्र का सपोर्ट भी अगर चंद्रमा को मिल रहा हो तो आपके लिए फिर भी बहुत बेहतर स्थिति बन सकती है। अब जो लगन पर चंद्रमा की दृष्टि पड़ रही है उस वजह से चंद्रमा आपके नेटवर्क में तो विस्तार देते ही देते हैं और आपको काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर बनाते हैं आपकी मेंटलिटी की वजह से, आपके व्यवहार की वजह से। तो दूसरों के साथ कनेक्ट होने में आपको काफ़ी ज़्यादा मदद यहाँ मिल जाती है। बट वास्तव में चंद्रमा आपको बहुत ज़्यादा इमोशनल बनाने का काम भी करेंगे और बहुत ज़्यादा उदार बनाने का भी काम करेंगे। अगर मान लो आपका सूर्य लगन में बैठा है तो उस केस में आप थोड़े ज़्यादा जिद्दी होंगे और अपने फैसलों पर अडिग रहने वाले होंगे। तो सूर्य का जो दृष्टि फिर आपके चंद्रमा पर पड़ेगा उस वजह से चंद्रमा को कुछ हद तक सूर्य की एनर्जी मिल रही है। उस वजह से आप अपने डिसीजंस को बार बार बदलेंगे नहीं और अपने डिसीजंस पे बहुत ज़्यादा रेस्ट्रिक्टेड रहेंगे। अब देखिए, डिपेंड ये करता है कि चंद्रमा की महादशा आपको कब आ रही है। जैसे मान लो कोई जातक ऐसा हो सकता है जिसको ये महादशा छोटी आयु में आ रही है, जैसे कि पंद्रह साल के आयु तक। ऐसे में छोटी आयु तक अगर आपको ये महादशा आती है तो आपके परिवार का रोल, कि परिवार ने आपको कैसे पाला पोसा है, परिवार ने आपकी कितनी ज़्यादा केयर की है, आपकी पढ़ाई लिखाई के लिए या आपके ओवरऑल जो फ्यूचर है उसके लिए परिवार ने किस तरीके की व्यवस्था की है, वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके लिए। और आपकी जो शुरुआत में जो मेंटलिटी बनेगी पूरी ओवरऑल जो लाइफ को लेकर, वो आपके लिए बहुत ज़्यादा मैटर करेगी, आप उसको कभी भी नहीं बदल सकते। और शुरुआत में आपने काफ़ी ऐसे लोगों को देखा होगा जो उनकी शुरुआती जो ग्रोथ है वो उनका ओवरऑल फ्यूचर कभी-कभी दिखा देती है। जैसे कोई कोई संतान ऐसी हो सकती है जो शुरुआत में बहुत ज़्यादा टैलेंटेड नज़र आ सकती है, लेकिन बाद में शायद वो उतने टैलेंटेड ना हो। कई कोई संतान ऐसी हो सकती है जो बहुत ज़्यादा एडवांस होती है शुरुआत से ही, जन्म लेने के बाद से ही। तो वैसा ही कुछ असर आपको यहाँ चंद्रमा से देखने को मिलेगा। अब मान लीजिए किसी की अगर ये महादशा लगभग 25 की एज से लेकर 35 की एज तक अगर आती है तो ये समय आपके करियर के लिए, आपके सेटलमेंट के लिए, आपके मैरिज के लिए, रिलेशंस के लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाएगा। इसके साथ साथ अगर आप बिजनेस भी करना चाहते हैं तो बिजनेस में अगर आप पार्टनरशिप के लिए विचार कर रहे हैं तो काफ़ी ज़्यादा आपको सोचना समझना पड़ सकता है, क्योंकि यहाँ पार्टनरशिप उतनी ज़्यादा चलने वाली नहीं, क्योंकि ऐसा चंद्रमा आपको काफ़ी ज़्यादा उदार बना देगा, आप दूसरों की सहायता करते हुए ज़्यादा नजर आएंगे, खुद के बारे में कभी-कभी उतना अधिक नहीं सोचेंगे, या आप एकदम वैसे सेल्फिश टाइप के पर्सन नहीं होंगे कभी-कभी। तो ये आपको यहाँ देखना है। इसके साथ साथ ऐसा जो चंद्रमा है, अगर मिड एज में चंद्रमा आपको दशा आती है तो ज़्यादा मेहनत करवाएगा, ज़्यादा हार्डवर्क करवाएगा और आपको काफ़ी सारी जिम्मेदारियां दे देगा इधर उधर की। अगर यहाँ Rahu Ketu का संबंध या शनि का संबंध है ऐसे में चंद्रमा, तो उस वजह से ऐसा चंद्रमा आपको काफ़ी ज़्यादा डिप्रेशन में भी लेकर जा सकता है। अब मान लीजिए किसी जातक को अगर ये महादशा थोड़ा लेट एज में आती है, जैसे कि फोर्टी की एज के बाद में या इवन फिफ्टी की एज में भी, तो ऐसे समय में आप थोड़े ज़्यादा मैच्योर नज़र आ सकते हैं। फिर आप ज़्यादा से ज़्यादा ये कोशिश करेंगे, या तो आप पब्लिक की सेवा करेंगे किसी भी माध्यम से, जैसे कि राजनीति में आ गए या किसी अन्य माध्यम से, या फिर आप अपने परिवार के साथ ज़्यादा से ज़्यादा टाइम स्पेंड करना प्रारंभ करेंगे। तो ये जो आपका लेट वाला जो फेज होगा वो ज़्यादातर आपको इमोशनल बनाएगा, ज़्यादा इमोशनल बनाएगा और कहीं ना कहीं आप सेल्फ डिपेंड तो होंगे लेकिन आप दूसरों के साथ कनेक्ट होते हुए ज़्यादा अच्छा महसूस कर सकेंगे। तो ये इस प्रकार के कुछ रिजल्ट्स रहेंगे चंद्रमा की महादशा के। और चंद्रमा की महादशा 10 वर्ष के दौरान आपके जीवन में काफ़ी सारे अलग-अलग प्रकार के बदलाव दे सकती है।